असलाम लेकुम शुरू अला के नाम से जो बड़ा महरबान नहायत रहम करने वाला है आज हम बनाएंगे कराची में ठेलों पे मिलने वाली मज़िदार खटी मिठी काले चने की चाट मेरे पास फर्माईश भी थी के जो ठेलों पे कराची में काले चने की चाट मिलती है वो बनाना सिखाएं तो चलिए फिर आप सब की फर्माईश पे बनाते हैं ये मज़िदार काले चने की चाट कैसे बनेगी क्या क्या चीज़े जाएंगी रेसिपी को आपने एंट तक देखना है रेसिपी पसंद आए चैनल को जुरू सब्सक्राइब करना है यहाँ पर रेसिपी स्टार्ट करते हैं बिसमे लायरा माने रही अब यहाँ पी आप लोगों ने बात को समझना है मेरे पास 3 कप बॉयल किये वे काले चने हैं मैंने चने लिए 3 कप उसके बाद पानी में डालके रात भर के लिए बीगने के लिए रख दिये सुबा में धोके साफ कर लिया साफ पानी डालके मैंने इनको बॉयल कर लिया 1 टी स्पून नमक डालके तो यह देखा यह बहुत ही अच्छ style chart बना रहे हैं तो एक कप मेरे पास इमली का pulp है ठीक है एक कप हमने इमली का pulp लेना है इसके लावा चार जवे lesson के थे जिनको मैंने इस तरह से chop कर लिया है और मेरे पास तीन हरी मिर्चे थी इनको भी मैंने चॉप कर लिया है वन टी स्पूस आबे सुफएज दीरा है हाफ टी स्पून नमक है ठीक है अब ये सारी चीजें हम डालेंगे मिक्सर में तो ये एक कप मेरे पास जो इमली का रस्था ये चला जाएगा इसके लावा वन फूर्ट कप मैं इसमें डालूंगी चॉप कियावा धनिया और दस से बारा पत्ते मेरे पास पुदीने के होंगे जो मैं इसमें डाल रही हूं और ये जो चीजें मैंने अभी करना है इनको ब्लेंड करना है और बड़ी मज़िदार सी चट्नी हमने यहां पर तयार करनी है तो यह मज़िदार चट्नी तयार हो गई है इसको साइट पर रखेंगे यहां पर कुकिंग स्टार्ट करते हैं तो मैं यहां पर डालूंगी वन थर्ट कप ओल ठीक है वन मैं इसमें डालूँगी साबे सुफै जीरा अब मीडियम आच पे हमने जीरे को थोड़ा सा कड़कडा लेना है ठीक है इसको जलाना नहीं है जलने से बचाना है एक से दो सेकंड के लिए बस हम इसको कड़कडाएंगे कि जीरे की आपको बड़ी अच्छी सी प्यारी सी एंड के लिए मैंने यहां पर सारी की सारी डाल दिया ठीक है वन टी स्पून कुटीवी लाल मिर्च डालेंगे वन टी स्पून मैस में डालूँगी चाट मसाला इसके लिएवा हाफ टेबल स्पून मैस में मोटा मोटा कुटावा धनिया डालूँगी हाफ टेबल स्पून म मोटा कुटावा मैस में डालूंगी जीरा ठीक है ये सारी चीज़े जाएंगी अब देखें नमक हमने चट्टी में भी डाला है और बॉइल करते हुए चनू में भी डाला है तो यहां पर वन टी स्पून डालेंगे तो आपने इस बात का दिहान रखना है वन टी स्पून पि हो जाए और अच्छी सी खुश्बू आना स्टार्ट हो जाए तो यह देख रहे हैं यह अब यह शकल आ गए बड़ा बहतरीन सा हमारा मसाला जो है यह भुन चुका है ठीक है यह देखें यह हो चुका है ओईल आपको साइडों पे नज़र आ रहा होगा तो हमने इसको दो स में जितना भी फ्लेवर है वो मसालों का बड़ा अच्छा सा आ जाए अब यहां पे तकरीबन 3-4 टेबल स्पून में डालूंगी पानी क्यूंके मसाला बिल्कुल ड्राय है और ड्राय मसाला सिर्फ चनों के उपर तक ही रहेगा अंदर तक यह चने इस मसाले को सोक नहीं कर है चने वो सारा मसाला अपने अंदर सोक कर लें और चनों के अंदर तक बड़ा अच्छा सा मज़िदार सा फ्लेवर आ जाए ठीक है पस यह चोटी चोटी सी टिप्स है जिनको आपने समझना है तब ही फिर मज़िदार सी चाट तयार होगी तो यहां पे तकरीबन 5 मिनट के थेलें वाली खटी मिठी चाट लेकिन हमने यहां पे खटी चतनी तो डाल दी है मिठी चतनी हमने नहीं बनाई है वो बनाने की जुरूरत और आप को एक बहुत रही बहतरी चीजब बताने वाली हूं यहां पे हम डालेंगे 3 टेवल स्पून कैचप डालेंगे इससे क्या होगा कि हमारी चाट पे हलकी सी मिठास आ जाएगी और आपको इंशाला ऐसा फील होगा कि आपने इसमें मिठी चटनी भी डाली है जो ठेले वाले डालते हैं यह एक ऐसा फर्मूला है जो मैं एकसर करती हूँ और बहतरीं कामिया टीक है अब यहां पर तेज आच पे इसको बूहना है इतना बूहना है कि पानी थोड़ा बहुत जितना भी है वह सारा ड्राय हो जाए तो यह देखें जी तीन से चार नेट हमने इसको बूहना है अब यह सिर्फ गाड़ा-गाड़ा मसाला रह गया है जो सिर्फ चनों पे लिप्टावा है जूला हम बंद कर देंगे चने हमारे तयार हो चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे बाकी की चीज़ें अब यहां पर मजीद चार्ट को मज़िदार बनाने के लिए मैं तीन मीडियम साइस के टेमाटर डाल रही हूं थोड़ से डालें थोड़ से रोक लें आदी-गड़ी डाला है इसके अलावा तीन मीडियम साइस के आलू है चुटे-चुटे काटके हाफ टीजपून हल्दी और हाफ टीजपून नमक डालके मैंने इनको बॉयल कर लिया जो ठेले पे चार्ट मिलती है उनके आलू थोड़ से औरेंज कलर के होते हैं तो वो दीभिया है तो आप उसमें हलदी डालें फूट कलर ना डालें अब यहां पे इन सारी चीजों को मिक्स करेंगे अब यहां पर तकृवरा काम खतम हो गया है तकरीबन खतम हुआ है पूरा नही हुआ है लेकिन हम पहले यहां पर इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं ताके सारी चीजें बहुत अच्छी सी मिक्स हो जाएं ठीक है ये अब मज़िदार बिल्कुल जूसी जूसी हमारी काले चने की चाट त्यार हो गई है इसको हम निकालेंगे सर्विंग बॉल में ये देखे जी क्या ही मज़िदार हमारी काले चने की चाट फुल मसालेदार है जूसी है और हल्की सी को मिठास मिलेगी बिल्कुल हल्की सी बहुत ज्यादा नहीं लेकिर हल्की सी मिठास मिलेगी खटास मिलेगी और यह आगया जी final look हमारी मज़ेदार सी काली चने की चाट का मैंने boil किये वे आलू के साथ थोड़ा सा इसको डेकुरेट कर लिया थोड़ा सा मैंने प्यास टेमाटर हरा धनिया हरी मिर्चे और जी आखर में उपर से मैंने डाल दिया नीमवू इसके लावा आप लोग चाहें तो जो स्टार्टिंग में अपने चट्टी बनाई थी वो थोड़ी इस ये रोक लीजेगा और फिर चाट के ऊपर डाल के आप इसको इंजॉय कर सकते हैं और मज़े की ये चाट लगेगी यहाँ पर मैं इसको टेस्ट करूंगी उपर से तोड़ा सा नीमवू डाला है इसको तोड़ा सा मिक्स करेंगे और टेस्ट करेंगे बिसमिल्ला रहमाने रहीम आपने जरूर बनानी है और बनाने के बाद मुझे बताईए का ये मज़ेदार चाट आपकी कैसी बनी